के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का हेलीकॉप्टर तमिलनाडु के कुन्नूर जिले में क्रैश हो गया। बिपिन रावत जी अब हमारे बीच नहीं रहे, जिसमें उनकी पत्नी समेत 11 लोगों की मृत्यु हो जाती है। इस पूरे हादसे को पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत ने हादसा नहीं बल्कि साजिश बताई है, क्योंकि वाकई ये काफी बड़ी बात है कि तीन सेना के प्रमुख एक वायु विमान में मौजूद होते हैं और वो हेलीकॉप्टर जो है क्रैश हो जाता है, जो अभी तक का सबसे सुरक्षित हेलीकॉप्टर माना जाता है, वीवीआईपी हेलीकॉप्टर माना जाता है। सबसे पहले तो स्क्रीन पर आपको न्यूज नेशन की खबर दिखा रहे हैं दोस्तों। इस खबर के मुताबिक पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत ने क्या कुछ कहा है आपको पढ़कर बताते हैं। उन्होंने कहा है कि यह हादसा बिल्कुल नहीं हो सकता है, यह साजिश है। हमारे तीन सेना के प्रमुख जिस हेलीकॉप्टर से थे, जिस हेलीकॉप्टर में थे, वो एडवांस हेलीकॉप्टर है जो इतनी आसानी से क्रैश नहीं हो सकता है। सावंत साहब ने कहा कि जहां यह हादसा हुआ है वो इलाका एलटीटी का है, आज भी वहां स्लीपर सेल एक्टिव है। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की हत्या भी तमिलनाडु में ही हुई थी, इसलिए इसको इससे जोड़कर देखा जाना चाहिए। हादसे की जांच एनआईए से होनी चाहिए ताकि हादसे की पूरी कहानी जो है वो समझ में आ सके। दोस्तों, पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत ने यही मुद्दा एबीपी न्यूज के डिबेट में उठाया। उन्होंने जो कुछ कहा, जो कुछ बयान दिया, आपको उनका बयान सुना देते हैं। आप सबसे पहले ये वीडियो देखिए।
हादसा हुआ, खत्म हो गया। तो वेरी डिफिकल्ट एंड अभी ये शॉकिंग न्यूज़ है कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जिनको मैं अच्छी तरह जानता था, कि ये इनके साथ ये हादसा हो सकता है, मैं मान नहीं सकता हूँ। और वो जो एरिया है कुन्नूर और मेट्टुपालयम, कोयम्बटूर, वो पहले से ही एक आतंकवाद का एक बेडरॉक रहा है एलटीटी के साथ। और उसमें
तो यहाँ पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत ने साफ तौर पर कहा है कि ये हादसा तो नहीं हो सकता है, और मैं ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं हूं, मैं मान ही नहीं सकता, क्योंकि जिस इलाके में हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ उसका ताल्लुक शुरू से ही आतंकवादी इलाके से रहा है कि वहां ऐसे हादसे होते रहते हैं, शुरू से शुरू में भी हुए हैं। ये बड़े ही संयोग की बात है कि जहां बिपिन रावत जी का चॉपर क्रैश हुआ है, प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी के वायु विमान के साथ भी हादसा वहीं हुआ था। इसलिए ये संदेह है, सवाल उठ रहे हैं, अटकलें लगनी शुरू हो गई हैं दोस्तों कि आखिर यह हादसा है या फिर यह साजिश है, जैसा सुधीर सावंत कह रहे हैं। सुधीर सावंत ने जो कुछ आगे कहा है वो भी आपको सुना देते हैं, ये वीडियो भी आप देखिए।
बहुत सारे हादसे हुए हैं, राजीव गांधी की हत्या भी वहीं पर हुई थी।
और जब ऐसा हादसा होता है किसी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का, तो हमको उसको शकिया नज़र से ही देखना चाहिए।
राइट,
वो टेक्निकल स्नैक बोल के फिर कुछ भी हम बोले, अभी उसमें रिकॉर्डर भी है।
जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बिल्कुल मैं मैं।
जी, तो ब्रिगेडियर सुधीर सावंत का कहना है कि सरकार और आर्मी के तमाम ऑफिशियल्स इसे एक टेक्निकल हादसा बता रहे हैं कि ये चॉपर था, किसी भी चॉपर के साथ ऐसा हादसा हो सकता है, पायलट की किसी एक लापरवाही की वजह से ये हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी कहा जा सकता है। अभी जब तक जांच नहीं हो जाती कहना संभव नहीं है। इसको लेकर भी सुधीर सावंत ने शुरुआत में सवाल उठाए, उन्होंने किस तरीके से किस तरफ ध्यान आकर्षित करवाया, किस दलीलें, क्या दलीलें रखी, आपको उनका ये बयान भी सुना देते हैं, ये वीडियो भी देखिए आप।
भी हेलीकॉप्टर में कोई हादसा होता है तब एक आवाज आती है हेलीकॉप्टर से बिफोर it crashes, और वो पायलट बताता है आ, कौन सा खतरा है, क्या है क्या नहीं।
जी, तो कहीं ना कहीं पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत का ये बयान अपने आप में कई सवाल खड़े करता है, क्योंकि उन्होंने वही कहा दोस्तों जो हम पहले आपको समझाने की कोशिश कर रहे थे, जद्दोजहद कर रहे थे, कि सिर्फ इसलिए क्योंकि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ किसी चॉपर में बैठे हैं तो पहले पूरी तरीके से उसकी सिक्योरिटी चेक की जाएगी, पूरी तरीके से जांच होगी, उसके बाद कुछ मुमकिन हो पाएगा, उसके बाद ही हेलीकॉप्टर उड़ान भरेगा। ऐसा होता है जब कोई इतने बड़े अधिकारी उसमें बैठे हों, सिक्योरिटी चेक कर ली जाती है, चॉपर क्रैश होने से पहले भी पायलट बताएगा कि उसमें क्या खराबी हो गई, तो ये सब प्रोटोकॉल के बावजूद हेलीकॉप्टर क्रैश कैसे हुआ, ये सारे प्रोटोकॉल अगर अपनाए गए तो कैसे क्रैश होना संभव है। देखिए, इससे पहले जो वीडियो हमने बनाया था दोस्तों, उसमें मैंने कई सवाल उठाए थे जिस पर कई लोगों का कहना था, कई लोगों का पूछना था, उनके सवाल थे कि आप फिजूल के सवाल खड़े कर रहे हैं मैडम, ऐसे तो कोई भी चॉपर क्रैश हो सकता है, मौसम की वजह से या फिर टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ऐसा कई बार हुआ है, तो ये कोई ऐसी बहुत बड़ी बात नहीं है जिस पर आप बवाल खड़ा कर रही हैं। लेकिन यहाँ ये कोई छोटा मोटा चॉपर नहीं था जिस पर सवाल नहीं उठने चाहिए। पहली बात कि इसमें सीडीएस बिपिन रावत जी मौजूद थे, उनकी पत्नी मधुलिका रावत, सेना के तमाम बड़े-बड़े ऑफिसर्स अधिकारी इस चॉपर में मौजूद थे, जिसके ख्याल रखना जरूरी और हो जाता है। देश के सर्वोच्च सेनापति का चॉपर क्रैश हो जाना कोई छोटी मोटी बात नहीं है दोस्तों, ये अपने आप में बहुत गंभीर बात है, गंभीर मुद्दा है। इसलिए जो सवाल इससे पहले मैंने उठाए थे उन पर आप सभी को विचार विमर्श करने के लिए कहा था। अब आप खुद देख सकते हैं कि यहाँ पूर्व ब्रिगेडियर इसको एक हादसा नहीं बता रहे हैं बल्कि साजिश बता रहे हैं, जैसा लाइव टीवी पहले ही कह चुका है, सवाल खड़े कर चुका है। पहली बात तो ये कि हादसा छोटा मोटा हादसा नहीं है, और दूसरी बात ये कि अगर पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि जिस इलाके में ये सब कुछ हुआ, तमिलनाडु के जिस इलाके में हुआ, कुन्नूर में हुआ, वो इलाका एलटीटी का इलाका है जहां आतंकवादी अपना डेरा जमाते हैं, ऐसा कहीं ना कहीं कहना है सुधीर सावंत का। तो ये तो फिर देश की सुरक्षा के लिए अपने आप में बहुत बड़ा खतरा हो गया।
ये बहुत बड़ी बात हो गई जो वो कह गए कि वो इलाका ही ऐसा है, फिर तो हम देश में सुरक्षित नहीं है। इस पूरे मामले पर पूर्व ब्रिगेडियर की बात को गंभीरता से लेते हुए इस दुर्घटना की जांच एनआईए से करवाई ही जानी चाहिए दोस्तों, ताकि पता चल पाए कि हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ कैसे। हालांकि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज लोकसभा में हेलीकॉप्टर क्रैश को लेकर जितनी भी जानकारी दी, उनके जानकारियों के मुताबिक अगर देखा जाए, एक, एक एनालिसिस निकाला जाए तो साफ मालूम हो रहा है कि सरकार का कहना है कि ये टेक्निकल हादसा था जिसकी जांच के आदेश दिए जा चुके हैं, इसको बड़ा मुद्दा नहीं बनाया जाना चाहिए। ये वाकई काफी हैरान कर देने वाली खबर है दोस्तों, और इस एक खबर से इस वक्त हर कोई सन्न रह गया है, सबका दिमाग बिल्कुल, अ, शांत हो गया है। इस वक्त कोई किसी को कुछ सूझ नहीं रहा है कि आखिर ये हो कैसे सकता है। आपको मैं पहले भी बता चुकी हूं कि ये हादसा होने की संभावना इसलिए कम थी क्योंकि जिस हेलीकॉप्टर की यहाँ पर बात हो रही है, जिस हेलीकॉप्टर में वो मौजूद थे, एम आई सेवनटीन, वो चॉपर वीवीआईपी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, कई मंत्री उससे सफर करते हैं, उसी चॉपर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी सफर करते हैं। तो फिर यह हादसा होना क्या इतना आसान था? ये सबसे बड़ा सवाल। इसलिए अगर जनरल बिपिन रावत की मृत्यु पर पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत की बातों पर गौर फरमाया जाए दोस्तों, तो जिस इलाके में यह हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ वो एलटीटी का इलाका था कि वेलिंगटन के लिए निकलने से पहले इन सब बातों का ध्यान नहीं रखा गया होगा, और अगर रखा गया था तो इतना बड़ा हादसा हुआ कैसे? अभी तक हम यही सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि ये सवाल बहुत जरूरी है, इसका जवाब अभी तक सामने नहीं।